एक बार गौतम बुद्ध वैसाली नगरी में धन प्रचार के लिए जा रहे थे जब यह नगरी के बीचों बीच गुजर रहे थे तो उन्होंने देखा कि कुछ सैनिक देजी से भागती हुए एक लर्की का पीछा कर रहे हैं वह डरी हुई लर्की एक कुए के पास जाकर खरी हो गई वह हाफ रही थी और प्यासी भी थी बुद्ध ने उस बालिका को अपने पास बुलाया और कहा कि वह उनके लिए कुए से पानी निकालें सोयंग भी पी और उन्हें भी पिलाएं इतनी देर में सैनिक भी वहाँ उपने को कहा, उनकी बात पर वो कन्या कुछ छेपती हुई बोली, महराज मैं एक अच्छूत कन्या हूँ, मेरे द्वारा कुएं से पानी निकालने पर चल दूसित हो जाएगा, बुद्ध ने उसे फिर कहा, पुत्री बहुत जोर की प्यास लगी है, पहले तुम पानी पिला लगी हैं, इस पार बालिका ने सहास बटोर कर कुएं से पानी निकाल कर स्वेंग भी, प्या और गॉत्व बुद्ध को भी पिलाया, पानी पिने के बाद बुद्ध हैं बालिका से भाई का कारन कुछा, कन्या ने बताया मुझे सन्योग से रजा के तरवार में काने का अफसर मिला था मैं चाहता हूँ कि आप मेरी इस बाद को हमेशा याद रखे कि किसी भी इंसान की पैसान उसके धर्म अजाती नहीं बलकि उसके गुणों और कर्मों से होती है जिस बालिका के मधुर कंड से निकले गीत का आपने अनन्द उठाया उसे प्रुसकार दिया जिसके काड़ी इतने अच्छे हैं वो अच्छूत होई नहीं सकती यहाँ पर नीची सोच और छोटे काड़ी करके अच्छूत होने का पड़ी चाय तो आपने दिया है इसलिए मेर नजरों में यह कन्या नहीं बल्कि आप अच्छूत हैं वैसाली नरेस बुद्ध के सामने सर्मिंदा होने के अलावा और कर भी क्या सकते थे उन्होंने बुद्ध से छमा मांगी और वहां से चले गए तो दोस्तों इस कहानी की सिक्षा यही है कि कोई भी इंसान अपने कार और विचारों से बड़ा बनता है अपने धर्म या जाती से नहीं